चाहिए मैं आपको इंग्रीडेंट्स बता देती हूँ, मैंने पनीर को लंबे-लंबे पीसेस में काट की रखा है, मैंने इसके लिए मुझे 4-5 रडचीली चाहिए थी, 4-5 लेसन चाहिए था, नमक है, ब्लैक पेपर है, मैंने लेसन और लाल मिर्च और लेसन को का पेस्ट ब काट फ्लोर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको मेरेड करना, मैं एक प्लेट लेती हूँ, जिसमें मैं ये, तो इसको मैं एक प्लेट में निकालती हूँ, इसमें मैं कालीवेश पॉडर मिलाती हूँ, ये सारा नमक मिलाऊंगी, ताकि इसके तीखे पन को नमक थोड़ा मार दे, अब मैं इसको मिक्स करती हूँ, हम एक और प्लेट लेते हैं, जिसमें मैंने एक चमच मैदे लिया है, इसमें हम एक चमच कॉन फ्लोर मिलाते हैं, इसमें हम थोड़ा सा सॉल्ट मिलाएंगे, और इसको मिक्स करते हूँ, अब हम पनीर लेते हैं, पनीर को इसमें रोल करते हैं, और इस पनीर को हम इसमें बैंडिंग लेते हैं, दोस्तों अगर आप इसमें मैदा नहीं लेना चाहते हैं, तो इसकी जगें बेसन भी ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है, कि आपको क्या चूज करना है, तो आप देख रहे हैं, हमने इसकी कोटिंग कर ली है, हमने गैस को जडा लिया है, हमारा तेल मीडियम होट हो चुका है, अब हम इसे फ्राइ करने के लिए तेल में डालेंगे, दोस्तों इसे हमें लो फ्लेम पर फ्राइ करना है, दो से तीन मिनट ताकि ये अच्छे से गोल्डेन फ्राइ हो जाए, बहुत ही जादा हाई फ्लेम नहीं रखना है, ताकि ये अंदर तक अब्सॉब कर ले, आप देख रहे हैं दोस्तों, ये हमारी पनीर फ्रेंच आड़ हो चुकी है, अब हम इसे औल से निकाल लेते हैं, ये बहुत ही करारी और सुन्दर दिख रही है, अब इसे सर्व करते हैं, ये लीजे फ्रेंच हमारी पनीर फ्रेंच फ्राइस रेडी है